नमस्कार सर्वलांस खबर में आप सभी का स्वागत है चैनल को सब्सक्राइब परें देखते हैं सिस्खब जनपधंबेटकर नगर स्वास्थ विभाग में उस समय हरकम मज गया जब दो लोगों की क्रोना रिपोर्ट आई पॉज्टेप जिनका नाम काजल आई 18 वर्स 89 ग्राम तिवारी पूर आयरोली कटेरी की रहने वाले हैं दूसरे बेतहरी राम आई 65 वर्स 89 शराय जंगल आयरो पर वाही सामने आई है क्रोना की संदिग मरेज की सेंबलिंग के दोरां सौथ भी भाग इनके पतेवा मुबाइल नंबर को लेकर बड़ी गल्तियां कर रहा है लेकिन मुक्च किसा अधिकारी डाक्टर आसोक कुमार पैखने के बजाए आख मूद कर उस पर हफ्ताचर कर द रहे कारण की पूरे जिले में इस नाम का कोई गाउं ही नहीं है उबजला दिकारी मुएनुल इसलाम भी काभी मसकत के बाद इस गाउं की सचाई दूर पाए इस परकार मुबाइल नंबर को लेकर भी सूची में गवरी देखी गई मिर्तग मुहम्द इसलाम और उसके पु बाहर इसकूल में होने की जानकारी मिलने के बाद परसान सुनिक अबना गाउं को में धूरने में बेचैन था पता चलासी मई कारी राद निवासी भाई बहान हुआ अपने रिष्टेदार के साथ रख से फरीदाबाद से अकबर पुराए थे तता जिलास पताल में धर्मल करवाई महिला के आसोस्त होने के कारण उसे उसकी पुत्री को एक अंतवास में रख दिया गया था तता भाई गाउं के पास इसकूल में एक अंतवास मेरा रहा था उसके साथ आए खेमापुर गाउं के चार लोग भी परसासन के लिए सिजदर्द बने गए फिल अहाल सभ को धूंड कर उनकी सेंपल कराई जा रही है तता से मही गाउं के ये कुरोवा को सील कर दिया गया है पेर सही रिपोर्ट आज अचानक दो लोग कुरोना पॉजिटिव मिल जाने से जन्पद में हरकंप मच गया है कैमरा पर संलाल जी चतुरबेदी के साथ अनुतिवारी अ इसी तरह सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब करें नमस्कार